नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल basic knowledge पर। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग gk के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण है और आप ध्यान से इनको देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है कि पहला आधार कार्ड किस राज्य में जारी किया गया? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है Kerala, option number B Karnataka, option number C Maharashtra, option number D Uttar Pradesh. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र। हमारा अगला क्वेश्चन है कि धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए है भूटान, ऑप्शन नंबर बी है जापान, ऑप्शन नंबर सी है चीन और ऑप्शन नंबर डी है अफगानिस्तान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भूटान। धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश जो है भूटान है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि नेहरू पर्वतारोहण संस्थान किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है Uttar Pradesh, option number B है उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर सी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर डी है सिक्किम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। हमारा अगला क्वेश्चन है कि सफ़ेद फास्फोरस को कहाँ संरक्षित कर रखा जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है मिट्टी के तेल में, ऑप्शन नंबर बी है पानी के अंदर, ऑप्शन नंबर सी है द्रव नाइट्रोजन में और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पानी के अंदर। सफ़ेद फास्फोरस को पानी के अंदर संरक्षित कर रखा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है शुक्र, ऑप्शन नंबर बी है प्लूटो, ऑप्शन नंबर सी है मंगल और ऑप्शन नंबर डी है यूरेनस। तो इसका राइट आंसर है option number D Uranus. Uranus जो है हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि सीमेंट की खोज किसने की थी? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है जोसेफ आइस्पडीन, ऑप्शन नंबर बी है Joseph Lister Carr, option number C है कार्नबुर्ग, ऑप्शन नंबर डी है हेनरी टूमेन। तो इसका राइट आंसर है option number A Joseph Aspdin. हमारा अगला क्वेश्चन है कि दही में खट्टापन किस एसिड के कारण होता है? तो ऑप्शन नंबर ए है citric acid, option number B है nitric acid, option number C है लैक्टिक एसिड और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option number C lactic acid.
हमारा अगला क्वेश्चन है कि अकबर का शिक्षक कौन था? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है Mir Mohammad Qasim, option number B है Mir Mohammad Ali, option number C है Mir Abdul Latif, option number D है मीर बाकी। तो इसका राइट आंसर है option number C Mir Abdul Latif. हमारा अगला क्वेश्चन है कि रीढ़ में कितनी हड्डियां होती हैं? तो ऑप्शन नंबर ए है तैंतीस, ऑप्शन नंबर बी है बत्तीस, ऑप्शन नंबर सी है चौंतीस, ऑप्शन नंबर डी है दो सौ छः। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तैंतीस हड्डी। रीढ़ में तैंतीस हड्डियां होती हैं। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि श्वेत कोयला किसे कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है पेट्रोलियम, ऑप्शन नंबर बी है कपास, ऑप्शन नंबर सी है जल विद्युत, और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो भी हो आप उसको कमेंट में लिखिए। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद।